ओम सिरीगनी सायनम दोस्तो एश्क्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज 21 वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 माई गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज प्रकरती आपका भरपूर साथ दे रही है कोई लाबदायक और महत्पपूर समाचार मिलने से आप स्वैम को आत्मबल और भावनात्मक रूप से बहुत अधिक शशक्त महसूस करेंगे रुके वे काम को पूरा करने के लिए आप पूरी महनत लगा दो आज का दिन आपके लिए बहुती लाबदायक दिन शाबित होने वाला है आज कोई महतपूर्ण समाचार आपको अवश्य मिलेगा आर्थिक समस्य हल होंगी रुके हुए किसी जमीन जायजाद सम्मंदित कारों में आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यत्तित होगा अपनी प्रतिबां और चमताओं को समझें इससे आपके व्यत्तित में और अधिक निखार आ जाएगा तथा समाज में आपकी छवी भी निखरेगी आज का दिन व्यस्तता पूर्ण रहेगा काम का अधिक बोज रहेगा प्रंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से मौज मस्ती में भी समय व्यत्तित होगा अपनी योजनाओं को सफल बनाने का आज का दिन बहुती उत्तम है काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परिशानी से आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज खुद को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्वपूर्ण निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तों समय की चाल आपके पक्ष में हैं इसका आप आज भरपू भी काम अत्वा योजना की पहले रूप रे का अवश्य बना लें आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा दोस्तों अनेक प्रिकार की सफलता हैं आज आपको अवश्य प्राप्त होने वाली हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस होगा कि अपने काम पर आप ध्यान दें दूसरों की फिजूल बातों को नजर अंदाज करें मन में कुछ अनहोनी होनी जैसी आसंका होने का आज भैर रहेगा अपने श्वयबाव पर नियंत रखें क्योंकि कभी-कभी आपके क्रोध पूर्ण वानी दूसरों को आहत कर देती हैं साती संबंदों में भी कटूता आ सकती हैं दोस्तों आयके संसादनों में कमी रहेगी परंतु खर्चे वर करार रहेंगे इसलिए अपने बजट के अनुशारी खर्च करें कुछ ऐस्वस्तता महसूस करेंगे लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपको एक्टिव बनाकर दें इससे अकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है कुछ प्रतिदूंदी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकार अत्मक वातावरन उत्पन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परंतु जरासी सावधानी आपको परेसानियों से मुक्त रखेग घर के बड़े बुजर्गों की अवहेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस की वज़े से आपके बंते कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज परिहास वे खुसी का माहुल रहेगा परिवारिक वातावरन आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रगड़त आएगी रोमांटिक माहुल रहेगा निकट संबंदियों के यहां डिनर पर जाने का भी प्रोग्राम आप बना सकते हैं काफी समय बाद घर से निकलना वे लोगों से मिलना जुलना खुसी और इस्फूर्ती प्रदान करेगा परिवारिक वातावरन खुसनुमा रहेगा घर के सभी सदस्ये एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे बहारी संबंदों से सावधान रहें इनसे मान हानी होनी की भी संभावना है पर लिए उनके लिए भी कुछ समय आप अवश्य निकालें विवाहित संबंदों में कुछ समय से चल रहे तनाव को साथ बैठ कर सुल जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन पुन्हें शुकद और मधूर हो जाएगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवसाय केरियर कै कारों में कमी आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पेमेंट आने से आर्थिक इस्तिती मजबूत रहेगी इसलिए फिक्र करने की आवश्यक्ता नहीं हैं किसी उच्छ अधिकारी का शयोग आपके कारों में मन मुताविक सफलता प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा और भी मिलने की भी आज संभावना है सरकारी शेवारत व्यक्तियों के उपर काम का अधिक बोज आज पढ़ सकता है कारे छित्र में कोई भी निर्णे अकेले ना लें बलकि टीम वर्क बना कर काम करें इससे वेवस्ता उत्तम बनी रहेगी आर्थिक मामलों पर किसी पर जोता करें दोस्तों वेवसाय छेत्र में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप बहतर परिणाम हासिल होंगे आज आपके भाग्य का आपको अधिक सयोग प्राप्त होगा नोकरी पेशा व्यक्ति किसी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें वेवसाय के परिस्तितिया आज अनुकूल बनी रहेंगी अपना पूरा ध्यान बिजनिस पर केंदरित करें किसी बड़े अनुबंद के मिलने की आज संभव ना हैं वेवसायक गती विदियों संबंदित योजनाएं किसी भी बहारी व्यक्ति से आप शेयर ना करें कोई इसका अनुचित उप्योग कर सकता है और ऑडर संबंदित सभी कारों में पक्के बिलका आप उप्योग करें दोस्तो नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन बहुती लाबदैक दिन रहने वाला हैं दोस्तो नौकरी से संबंदित आज आपको बहुती अच्छी खुसकबरी आवस से प्राप्थ होंगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो गैस और ऐसे डिटी से आज परिशानी रहेगी खान पान में सेयम रखें वेवेस्तित दिंचरिया रखने की आज आवश रकता है स्वास्थ मौसम के बदलाव की वज़े से ठकान अनुबब और कमजोरी महसूस होगी अपना इम्यून सिस्टम स्टॉंग रखें जिहां दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप र भगवान श्री हरी विष्णुजी की मूर्ति को विदिवत विधान के साथ किसी पीले वस्तर पर इस्थापित कर चंदन और पीले फूलों से उसकी पूजा अर्चना बहुती शरद्धभाव से करें इसके साथ ही प्रसाद में चने की डाल और गुड चाड़ाएं इसके ब करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब विशेष फलो की प्राप्ति होंगी और आपकी समस्त मनो कामने भगवान श्री हरी विष्णुजी अवश्य ही पून करेंगे दोस्तों भगवान श्री हरे विश्वनों वश्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद